आज जो है वो one of the worst roads या फिर सबसे खतरनाक रोड्स आप कह सकते हो मिलने वाली है हमें। भाई साहब राइट साइड में नज़ारे देखो, ये वाले जो पहाड़ की चोटी है छोटी छोटी। तो this is dal makhani.
दाल मखनी
या last time you ate rajma chawal. ओ भाई साहब देखना पूरा का पूरा ट्रक पलटा पड़ा भाई साहब, डबल वाला है वो भी। पूरे china की सबसे खतरनाक रोड भाई, देख रहे हो बर्फ ही बर्फ हर जगह। गाड़ी बंद हो गई तो ठंड में यहीं पे बैठे रहना पड़ेगा भाई। बहुत ज्यादा ना ऐसे गंदा सा धुआं निकल रहा है साइलेंसर में से और बदबू भी आ रही है, ऐसा लग रहा है जैसे कुछ सड़ रहा हो। दो दो पानी की बोतल रहेगी भाई यहीं, और इतना बड़ा सूटकेस भी है ये। अबे भाई साहब चलो अच्छा होटल में भाई लिफ्ट तो है, कम से कम दिक्कत नहीं होगी। कार्ड और निकाल लेते हैं भाई। बाहर का रास्ता किधर है, इधर है या इधर है? देखना ये भी लॉबी इतनी लंबी है और ये भी इतनी लंबी, मेरे ख्याल से तो इधर ही सही है जहाँ तक मुझे याद आ रहा है। चलो बाकी ट्राई करके देख लेते हैं भाई इधर से ही। लिफ्ट एक लग तो रही है ये, पर ये सर्विस वालों के लिए तो नहीं है खाली लिफ्ट शायद से। छोड़ो भाई जिसके लिए भी है चलते हैं। एक तो यहाँ पे सांस इतनी चढ़ती है ना, फोर्टी फाइव हंड्रेड मीटर की हाइट पे है इस वक्त हम। जरा सा भी सामान उठा लो या चल लो या चलते चलते बोल लो तो बैंड बज जाती है, अभी जैसे बज रही है। कोई नहीं, बस भाई एक दो दिन की बात है यार। ये मेरे को लग रहा है सर्विस लिफ्ट ही है शायद से, क्योंकि ये सामान पड़ा हुआ है ना देखो। बट कोई नहीं भाई, हम नीचे ही जाना है हमें भी। हाँ तो मैं कहता अब दो तीन दिन की बात ही है, फिर जो ऑल्टीट्यूड है ना वो काफ़ी कम हो जाएगा, अराउंड चौबीस सौ पच्चीस सौ मीटर की हाइट पे। वहाँ ऐसा कुछ दिक्कत होने नहीं वाली। तो आज का दिन झेलना है, कल का दिन झेलना है, फिर परसों से ठीक है भाई। आगे जी आगे नीचे आ गए हम, लेट्स गो भाई। जाना तो बैक साइड है, बट एक बार कार्ड दे दूँ इनको मैं। गाइड और सोहन बाहर है, बस एक ही बैग रखना है, उसके बाद डन भाई निकलने के लिए। ओ भाई ओ भाई ओ भाई आराम से चल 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 सुल्तान कर दे चढ़ाई। अच्छे खड़ी है अपनी गड्डी भाई, ये let's go. Hello good morning. तो सोहन को ना मैंने केले लेने भेजा था, चार केले कितने के बता रहे?
चार केले और चार सेब थे।
कितने के?
तीन सौ आठ का।
गलत है कुछ। 308 युआन का मतलब होगा भाई साढ़े तीन हज़ार रुपये इंडिया के, तो हो ही नहीं सकता इतना महंगा। 3.8 होगा या 30 होगा मैक्स टू मैक्स।
मुझे तो उसमें इतना ही दिखा।
30.8 होगा। हाँ अभी चलते हैं देखते हैं भाई, केले तो लेने हैं क्योंकि खाली पेट आज पूरे दिन ट्रैवल हो नहीं पाएगा। गाड़ी बाकी पहले ही सोहन ने जो है वो कोल्ड स्टार्ट कर दिया है, तो बस अब सीधा निकल लेंगे। और ये मेरे होठ थोड़े से ऐसे शाइनी शाइनी हो रहे होंगे क्योंकि लिप बाम लगा रखे भाई, काफ़ी फट रहे थे। बाकी यार एक और नया दिन, एक और नई जर्नी। आज है 20 दिसंबर 2023। मैं हूं अभी china के खूबसूरत शहर नाकचू में, जो कि ये भाई तिब्बत प्रोविंस में पड़ता है। एंड आप देख रहे हो भाई नमस्ते ऑस्ट्रेलिया रोड ट्रिप का एक और नया एपिसोड। इस ट्रिप पे हम निकले हुए हैं भाई इंडिया से ऑस्ट्रेलिया बाय रोड अपनी Scorpio-n को लेके 110 दिनों के लिए, जिसमें हम भाई 11 से भी ज़्यादा देश कवर करेंगे एंड 25,000 किलोमीटर गाड़ी चला के पहुंचेंगे ऑस्ट्रेलिया में। तो भाई बहुत ही ज़्यादा एपिक वाली रोड ट्रिप है। जैसे आपने लंदन सीरीज को सपोर्ट दिखाया, वैसे ही आप भाई इस ट्रिप को भी सपोर्ट दिखाना, लाइक शेयर कमेंट, और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब भी मार देना। ओके चले जी, चलो हाँ जो फटाफट निकलते हैं भाई। क्या क्रेजी लग रही है गाड़ी अपनी, देखना, ओए होए माफिया बिल्कुल।
बाकी अगर आप जानना चाहते हो भाई कैसे मेरी तरह फ्री में ट्रैवल कर सकते हो पूरा वर्ल्ड और ट्रैवल करते करते पैसे भी कमा सकते हो, तो उसके लिए मैंने अपनी वेबसाइट Indian backpacker डॉट इन पे एक कोर्स लॉन्च कर दिया है। उस कोर्स में भाई आपको मैंने सारी टेक्निक सिखाई है कैसे आप पूरा वर्ल्ड ट्रैवल कर सकते हो। तो अभी के अभी जाओ एनरोल करो, बहुत सस्ता कोर्स है। साथ ही साथ एक कूपन कोड भी जनरेट किया है आई बी फोर्टी, इससे आपको चालीस परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। और जो भी लोग कोर्स में एनरोल करेंगे उनके साथ एक महीने में एक बार वेबिनार भी होगा, ऐसे वन ऑन वन, कोई भी क्वेश्चन आपके हो मेरे, मेरे से रिलेटेड, इस ट्रिप से रिलेटेड या अपने इसी ट्रिप से रिलेटेड, तो आप वहाँ पे पूछ सकते हो, लेकिन सिर्फ उन्हीं के लिए वेबिनार जो लोग कोर्स में एनरोल करेंगे। ठीक है जी, तो आ जाओ निकलते हैं फटाफट हम भी। भाई बहुत ज़्यादा ना ऐसे गंदा सा धुआं निकल रहा है साइलेंसर में से और बदबू भी आ रही है, ऐसा लग रहा है जैसे कुछ सड़ रहा हो। ये किस चीज़ का हो सकता है भाई? और सोहन बता रहा है गाड़ी भी तीन चार बार में स्टार्ट हुई है आज सुबह, कुछ दिक्कत तो नहीं हो गई है? क्योंकि इतनी गंदी बदबू वाला धुआं तो मैंने कभी नहीं देखा। धुआं निकलना नॉर्मल है, ये देखो मुँह से निकल रहा है और ये गंदी बदबू जलने वाली आ रही है। देखते हैं भाई थोड़ी देर रुको, आ जाओ। वो सामने भाई हमारा होटल था, दिख रहा है वो वाली बिल्डिंग, और जस्ट इसी के सामने एक ग्रोसरी स्टोर है जिसने सोहन को ठगने का सोचा शायद से। लेट्स सी भाई क्या होता है। तीन सौ आठ या कहाँ है, बुलाओ पूछो। Hello, this how much, how much, या हाउ मच,
我们吃哎，三十块四十。
टाइप टाइप थर्टी, देखा तीन सौ आठ, दो थर्टी दो, ओके ओके
अब अब लिखे हैं
这个怎 么用
बाबू, मैंने सही
या हाँ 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 थर्टी।
英语怎么说？用英语怎么说？
बाबू समझ रहे हो, इसके हम जल जाता।
स्कैम ले कर रहे थे तुम्हारे साथ हैं, चलो कोई नहीं दे दो।
मैंने देखा ना, मैं ऐसे ही थोड़ी आ जाता।
तीन सौ साठ रुपए का बना भाई, जिसमें चार बड़े बड़े सेब, चार केले, मस्त। दूध देखा, चेक करा पहले, निकालो अभी वरना इनसे ले लो ना एक।
देख ले,
दिस इज मिल्क, मिल्क दूध है क्या, चेक कर लो उसमें पुराने वाले में डेट क्या है, खराब हो जाता है वरना दूध। दिस इज मिल्क,
Uh, I think it looks like yogurt. 这个是呃牛奶吗？
तुम जाओ निकाल के देखो एक बार, जाओ।
那 个 是牛奶。
ये लो चाबी,
मेरे पास भी है चाबी।
That's milk.
थैंक यू, ये लो, ये डालो।
哎，这个三十元怎么说？三十，差定。
दिस इज थर्टी, या हाँ, ही सेड थ्री जीरो एट, हाँ तो I thought you are scamming him. बेचारे भोले वाले भाई हैं, कैसे स्कैम करेंगे, तीस को तीन सौ आठ बना दिया। लाओ ना दूध, लाओ दूध। What, no no Chinese, what he saying,
He's saying you guys are from USA.
no we are from India, Hindustan.
印度斯坦。
Yes. <laughs> और भी काफ़ी चीज़ें मिल रही है भाई यहाँ पे, नलकिया नुलकिया ले ले गया एक दो पैकेट, रास्ते में चढ़ते हुए जाएंगे थोड़ा सा। ये देखो अच्छा सा लग रहा है बड़ा, या ये भी है एक, बिस्किट्स भी है काफ़ी सारे भाई यहाँ के लोकल, देखना भरा पड़ा है पूरा। चलो थोड़ी बहुत शॉपिंग कर ही लेते हैं, ऐसा करें। डेट देखो क्या, ये हमने दूध लिया था भाई परसों ल्हासा में ना, एक्सपायरी डेट देखो ना क्या है, सोलह इकतीस। Can you check expiry date of this milk, क्योंकि दो दिन हो गया मेरे हिसाब से ख़राब ना हो गया हो, वैसे तो ठंडा टेम्परेचर है।
This milk, 2023. Uh, now you have Two months ago.
Two month?
Yeah.
Okay
Because uh, all the milk is around like a 12 months.
हाँ okay
So it's 2023, 8, 12, 8,
हाँ हाँ okay
अच्छा ये सात महीने का है।
9, 10, 11, 12, 13.
हाँ ओके चलो एक ये पैकेट और ले लेते हैं, चलते हुए जाएंगे रास्ते में। और ये भाई वो पकोड़े से है जो कल उन्होंने हमें पेट्रोल पंप पे खिलाए थे ना, तो ये भी ले लेते हैं, रास्ते में खा लेंगे। पकड़ो पकड़ो। और क्या है इनके पास यूनिक यूनिक सा भाई, देखना। What is this? तरबूज, <laughs>
Uh, it's
ना।
वाटरमेलन केक।
um, cake watermelon, yeah.
<laughs> देखना तरबूज का केक है भाई, ये नहीं ले रहे हम। यार जूस ले ले गया कोई सा, ये कौन सा मैंगो है, एक ये ले लो, ये तो गंदा सा लग रहा है भाई, पतला सा। और क्या ले सकते हैं भैया, देखो देखो, हाँ
There's also cake and bread. This one also.
कोई केक ही ले लेते हैं भाई, ये खाने में क्या पता अच्छे से हो।
Looks like,
These these are vegetarian?
yeah, all the cake was vegetarian, of course, but you they use the egg.
Okay हाँ या egg no problem. This is chocolate, chocolate flavour.
This one is chocolate.
हाँ या will take this one.
Chocolate walnut.
ये रहने देते हैं भाई, वही लेते हैं। We need to this one
क्या है?
This one's better.
cake ले लो भाई, दो ये।
Fruits.
Oreo देखो भाई, यहाँ का चाइनीज़ में लिखा होता है और इधर आपको इंग्लिश में भी लिखा मिलेगा। या that's it I guess. चले चलो करवाओ बिल करवाओ इसका। आ जाओ। फ्रूट्स वगैरह देखो भाई, संतरा देखो कितना सा पिद्दू सा, बताओ कौन खाएगा इसे। वो तरबूज भी है यहाँ पे तो भाई, पहली बार दिखा। संतरा वंतरा नहीं, गला खराब हो जाते हैं। इनके पास कटे हुए फ्रूट्स नहीं है यार, उस दिन जो मैंने लिए थे ना वो अच्छे थे एक बार खाने के लिए सुबह सुबह। हाँ तीन सौ पॉइंट आठ लिखा था भाई ने, पहले स्कैम कर रहे थे। करवाओ भाई बिल। ये लो, ये देखो भाई नेस्ले की किटकैट जैसी लग रही है मेरे को तो, ये भी ले लेते हैं तीन चार, रास्ते में खा लेंगे भाई। अब मत करना भैया थ्री जीरो एट, अब थर्टी लिखना। ओके थर्टी। <laughs> डव बताओ, शैम्पू की चॉकलेट बना दी इन्होंने भाई।
ये डव।
Three,
कितना बना दिया बिल भाई साहब ने?
अब बारह बने।
बारह, forty four, forty five, okay.
uh, 44, 45.
तो जी पाँच सौ रुपये, साढ़े पाँच सौ रुपये के आसपास का सामान है ये, और तीन सौ साठ रुपये का आया था अपना फ्रूट्स। तो अभी ग्राइंडर में ना बनाना शेक बनाते हैं, चीनी और केले पड़े हैं, दूध भी पड़ा है, ग्राइंडर भी पड़ा है, तो रास्ते में एक एक गटक लेंगे ना तो पेट भरा रहेगा थोड़ा। ठंड हो या कुछ भी हो भाई, Scorpio-n अपनी देख रहे हो क्या माफिया लगती है, बस कुछ दिक्कत ना हो यार इसमें। एक बार बोनट खोल के देखूं, जलने की बदबू सी आ रही है मुझे बहुत ज्यादा। भगवान जी कुछ दिक्कत मत करना। अभी तो ये हमारी पहली ही कंट्री, दूसरी कंट्री है, नो कंट्री है और ना अपनी है अभी तो। ओ जय बजरंगबली। कुछ लग तो नहीं रहा यहाँ से आ रहा होगा धुआं धुआं, स्मोक स्मोक, बदबू वाला स्मोक कित्थे आ रहा है, लेकिन कुछ दिख तो नहीं रहा मुझको। चलो करो बंद, देखते हैं एक बार फिर से स्टार्ट करके देखता हूँ भाई, कोई दिक्कत ना हो बस। जय बजरंगबली, लेट्स गो। वार्निंग तो कोई भी नहीं आ रही यार, देखना लाइट वाइट नहीं जल रही, देख कुछ भी। टायर की हवा निकल जाती है, वो अपने आप भर जाएगी बस। अब मेरे ख्याल से नहीं आ रहा धुआं, या खड़ी में नहीं आता, या तो ये हो सकता है रेस देनी पड़ेगी थोड़ी सी ना। अब नहीं आ रहा भाई धुआं, शायद से शुरू शुरू में ही आया था थोड़ा सा बस। बहुत सारा सामान हो गया भाई गाड़ी में, सेट करना पड़ेगा इसको अब ढंग से। कुछ कुछ सामान आगे रख लो, वो ग्राइंडर और दूध आगे निकाल लो तुम्हारे इसमें। अच्छा <laughs> और वो चीनी का ची-, चीनी का पैकेट निकालो, फिर निकालो ना, अभी बनाएंगे, मेरे को पीना है।
ज़्यादा नोटी हो रहे हो।
गट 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 गट, बहुत तेज भूख लग रही है, पेट हो रहा है। बाकी जी आज का सफ़र होने वाला है ये नाकचू सिटी से तोतुहू करके एक सिटी है, 416 किलोमीटर और 7 घंटे दिखा रहा है भाई साहब। ऑलरेडी 1:30 बजने वाले हैं दोपहर के। अभी तक ना हमारा भाई इंडिया वाला टाइम शेड्यूल ख़त्म नहीं हुआ, क्योंकि इंडिया और china में 2.5 घंटे का फ़र्क है। तो यहाँ 1:30 बज रहे हैं भले ही, लेकिन इंडिया में सिर्फ 11 ही बज रहे हैं। उस हिसाब से ना हम लेट उठते हैं काफ़ी, तो मुझे लग रहा है थोड़े दिन और लगेंगे शेड्यूल में ऐसे ना मर्ज होने में। बट कोई नहीं भाई, 7 घंटे मतलब कि 8:30 बजे तक पहुंचेंगे। और हाईवे भी मेरे ख्याल से ख़राब है, अगर कल जैसे होते तो ये 400 किलोमीटर 4 घंटे में निपटा देता मैं, बट आज नहीं हो पाएगा लग रहा है। खैर जो भी सिचुएशन होगी आपको बताएंगे। अभी तो चलते हैं भाई, गूगल मैप पे तो वैसे भरोसा करना नहीं चाहिए, हमारे गाइड जो है वो ही बताएंगे असली रास्ता। पहले फटाफट से निकलने से पहले भाई बनाना शेक बना लूँ ताकि थोड़ा पेट भर जाए। तो हम तो पी नहीं रहा, बट एक केले में ज़्यादा बन जाएगा मेरे हिसाब से, तो आधा ही डालूंगा और आधा खा लूँगा।
In India, banana is very cheap, yeah.
या here is very expensive.
Yeah.
Apples also, मतलब खाते खाते भी सांस चढ़ जाती है यहाँ पे भाई। टुकड़े करके इस तरह से डाल देते हैं, ज़्यादा गाढ़ा पसंद नहीं है मुझे, क्योंकि ना ये ग्राइंडर ना मस्त है भाई, सिर्फ चार्ज कर लो और अपना एक चार्ज पे 5-6 बार मैं बनाना शेक मैंगो शेक बना देता है। तो अभी चार्ज होगा, ऑन करते हैं, केला पिघला लेते हैं। थोड़ा सा गाढ़ा है ना, दूध मिलाना पड़ेगा, मशीन ही बंद हो गई। बताओ इस तरह का दूध मिलता है यहाँ पे china में, जैसे अपने वहाँ फ्रूटी मिलती है। तुमने तो सब कुछ ही देखा है, जो चीज़ हमने 10 साल में नहीं देखी तुमने गुड़गांव में 1 साल में देख ली। कहाँ से देख लिया तुमने बताओ? हल्का सा मिला, ओ सारा गिर गया यार अंदर ही। नोटी हो रहा है यहाँ तो भाई, कपड़े सूखते भी नहीं है जल्दी से, कपड़े भी धुलवाने सच याद आया भाई। देखते हैं अगली जो भी सिटी जहाँ पे 1-2 दिन रुकना होगा ना वहीं पे धुलवा लेंगे। चलो थोड़ा दूध डाल लिया ना, अब अच्छे से जो है केला मिक्स हो जाएगा। देख रहे हो बेटे तकनीक, ओए होए होए होए। तो लो जी लो, बनाना शेक बन चुका है अपना मस्त, थोड़ी सी चीनी एक्स्ट्रा हो गई बट ठीक है भाई। भाई जैसे कि मैंने बताया था आपको, आज का रास्ता कुछ ज़्यादा खास नहीं होने वाला। एक तो सिंगल रोड है, मतलब उसी रोड से ट्रैफिक सामने से आ रहा है, और बीच बीच में अब ये देखो ख़राब पैच भी है। तो यहाँ की ना कंस्ट्रक्शन चल रही है, बट विंटर सीजन में ये कंस्ट्रक्ट कर नहीं पाते क्योंकि बर्फ़ बहुत पड़ती है ना। तो होपफुली अगले साल समर तक तक समर वाला हाईवे जो है ना ये भी प्रॉपर ना कंस्ट्रक्ट हो जाएगा भाई। और अभी तक तो स्नो मिली नहीं है, बट चांसेस आज है भाई कि रास्ते में रोड में भी प्रॉपर स्नो मिलेगी, ब्लैक आइस जमी हुई। स्नो चेंज का यूज़ कर रहे और स्नो चेंज ना सही बट 4 लो 4 हाई इनमें से तो एक चीज़ का यूज़ होगा ही होगा। देख रहे हो भाई कितने गड्ढे हैं, फ़ोन भी पूरा झूम रहा है आगे की तरफ।
<laughs> कोई नहीं, चलो अब साफ रोड आ गया है, थोड़ा सा ही पैच था गंदा। तो रोड ना ये बिल्कुल प्लेन नहीं है, हल्के हल्के गड्ढे तो इनमें भी आ रहे हैं भाई। और ट्रक्स बहुत है, मतलब इस रोड पे आपको गाड़ियाँ तो दिखेगी नहीं, सारे ट्रक्स ही ट्रक्स दिख रहे हैं। मेरे आगे जा रहा है और सामने से भी दो तीन ट्रक्स आ रहे हैं। तो बस वही है भाई, सिंगल रोड पे ना ओवरटेकिंग का बड़ा लफड़ा होता है। एक तो ट्रक इतने बड़े बड़े होते हैं, मेरे को तो लगता है भैया पूरे वर्ल्ड में ना एक रूल ले आना चाहिए कि ट्रक के पीछे ना एक बड़ा सा टीवी या स्क्रीन लगी हो और वो स्क्रीन कनेक्ट हो आगे के कैमरे से, कि पीछे वाले बंदे को ना ट्रक के दिखता रहे कि आगे कौन सी गाड़ी आ रही है, क्या आ रहा है, ताकि ओवरटेकिंग में प्रॉब्लम ना हो, चाहे इंडिया हो चाहे कोई भी देश हो भाई। अब ये देखो भाई साहब, देख रहे हो क्या क्लोज कॉल लिया भाई ने, अभी ठुक जाते दोनों। और ये भाई साहब ने राइट में खड़ा कर रखा है, तो थोड़ा रिस्की मैटर है आज। आज ऊपर से भाई दोनों तरफ ना खेत ही खेत है यहाँ पे, तो ये जो जानवर है ना, बुल याक जो भी है, ये भाई बार बार रोड पे आ रहे हैं। देखो अभी भाई साहब कभी भी एकदम से आ सकते हैं, तो बार बार ना स्लो करनी पड़ रही है, तो इसलिए थोड़ा टाइम लग जाएगा आज मुझे लग रहा है। सिर्फ नज़ारा ही आ रहा है भाई बाहर गर्मी का, बट है बहुत ठंड। खैर अभी रोकनी पड़ेगी थोड़ी सी भाई, स्ट्रेचिंग करूं क्योंकि लगातार डेढ़ घंटा हो चुका चलाते हुए। ज़्यादा देर चलाऊंगा तो फिर प्रेशर पड़ेगा ना, कमर पे दर्द शुरू हो जाएगा। अभी इतने दिन से कमर ने साथ दे रखा है तो थोड़ी इज्जत करनी चाहिए अब कमर की। भाई ये राइट साइड में एक बिल्डिंग सी बनी हुई है जो लोग रोड कंस्ट्रक्ट करते हैं ना उनके लिए, तो यहीं लगा देते हैं थोड़ी देर गाड़ी को ना, और कुछ खा पी भी लेंगे। This side चलो भाई लेट्स गो भाई, यहाँ से अंदर चलते हैं मस्त एकदम, और थोड़ी देर गाड़ी पे आ हाँ ये पार्किंग सी बनी हुई है देखो यहीं, यहाँ दिस वे. चलो भाई यहाँ लगा देते हैं साडी गड्डी, या टॉयलेट्स भी बने हैं भाई।
Bathroom, bathroom is there.
चलो भाई सुसु ब्रेक भी हो जाएगी, और बाहर निकलते मुझे पता है चिल्ली सी मचने वाली है, अंदर तो गर्म हो रखा है क्योंकि पूरा कैबिन। ओ भाई अरे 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 हवा इतनी तेज, ओ भाई अंदर तो पता ही नहीं चल रहा था हवा भी चल रही है, बहुत तेज हवा है यहाँ तो। टोपी वोपी पहन लेता हूँ भाई, खामा का बीमार नहीं पड़ना। और आज मैं बेल्ट भी लगाना भूल गया था भाई, बेल्ट भी अब लगा ही लेता हूँ, लंबा सफर है ना। चलो भाई अब सही है, अच्छे से पैक हो गया हम पूरा, मुंह पे हवा नहीं लगेगी ज्यादा, क्योंकि मुंह पे ही हवा लगने से ना, ओ भाई साहब, अरे भाई ये किसका है? लो भाई सोहन गया तुम तो, नो मैच।
It's from the mermaid.
गया ये चला जाएगा।
चलो भाई सोहन तुम्हारा गेम बजाएगा अभी, बाय टाटा सी यू. काटेगा तो नहीं, अच्छा बच्चा है बेचारा। इसे बिस्किट निकाल के दे देना एक, अरे वो जो लिए है वो पकोड़े से लिया ना, वो दे देना एक पीस, खा लेगा बेचारा।
है बिस्किट।
पता आपको इन जगहों पे अगर कोई डॉग मिले ना और आप उनको जरा सा ही बिस्किट दे दो तो वो बड़े लॉयल हो जाते। जैसे मैंने त्रिउंड ट्रैकिंग करी थी तो मैंने एक डॉग को नीचे बिस्किट दे दिया था, वो भाई साहब मेरे पूरे ट्रैकिंग तक ऊपर तक आया और वहाँ रुका भी एक दिन, अगले दिन वापस नीचे तक भी आया। ये देखो भाई वॉशरूम, मेल कौन सा फीमेल कौन सा भाई, फीमेल में मत घुस जाना तुम, <laughs> समझ गए? पूछ लो उनसे।
फीमेल तो आप हो ना, आप जाओगे फीमेल में तो।
दया बहन जाओ, दया बहन, दया बहन, दया बहन, लेडीज फर्स्ट, दया बहन लेडीज फर्स्ट।
आप जाओगे फीमेल तो आप हो, आप जाइए, आप लेडीज फर्स्ट, लेडीज फर्स्ट।
<laughs> ये हमारी दया बहन है, <laughs> राजस्थान की दया बहन।
ये अय्यर
हाँ मैं अय्यर हूँ, ठीक है चलेगा मेरे को, मैं अय्यर हूँ, ये दया बहन है। जेठालाल का है दया बहन। <laughs> यार अंदर बैठा गाड़ी में, एजेंट है ना हमारे, उनको कह रहा है अबे गलती से मत घुस जाना। सही में भाई पता ही नहीं चल रहा कौन सा मेल है कौन सा फीमेल, पूछो ना उनसे पूछो।
क्या फर्क पड़ता है, वो कोई तो नहीं।
जाओ फिर जाओ, तुम्हें तो, तुम्हें तो फर्क ही नहीं पड़ता, जाओ। भाई साहब कसम से लिटरली आधा मिनट के लिए बाहर गए होंगे और बैंड बज गई। मतलब कहाँ गाड़ी चलाते चलाते फील नहीं हो रहा था कि इतनी ठंड होएगी। ये ठंडी हवा जो होती है ना भाई सर में दर्द कर देती है। अब ये एक बार चढ़ गई ना नाक में से, अब देखना रात को आज पहुंचते पहुंचते बहुत तगड़े वाला दर्द होने वाला है सर में। भैया बस अब उतरना चाहता हूँ मैं, इतनी हाइट में मेरे बस की नहीं है। दस बारह दिन रह लिया बहुत है भैया, अब नहीं सहा जा रहा बस। बेल्ट लगाना भूल गया था फिर उतरना पड़ा। बताओ भाई सही में ना छोटी छोटी चीज़ें भी यहाँ पे इतनी बड़ी दिक्कत की बात बन जाती है, पता है। अगर यही हम गर्मियों में आए होते तो इतनी प्रॉब्लम ना होती। ओ हो बहुत ठंडी हवा है भाई, कसम से बहुत ठंडी हवा है, जान निकल रही है बंदे की। ओ, ओ, ओ भाई भाई ये आमदो करके एक सिटी आई है, यहाँ पे अब हम रुक रहे हैं लंच ब्रेक के लिए। काफ़ी लेट हो गया है, पौने चार हो रही है इस टाइम पे। तो देखते हैं अपने लायक कुछ मिल जाएगा खाने का तो ठीक है, वरना फिर कोई भाई कढ़ी चावल राजमा चावल जो है रेडी टू ईट वही निकाल के दे देंगे, गर्म करके खा लेंगे भैया। काफ़ी सही है शहर तो देखो भाई, फ्यूल स्टेशन वगैरह भी है प्रॉपर और बिल्डिंग्स भी काफ़ी सही है। मतलब ऐसा नहीं है कि कोई गाँव टाइप का है, प्रॉपर एक टाउन है भाई।
Slowly find the restaurant.
स्लो ओके भाई ये सामने है, एक बार गाइड हमारे पूछ आते हैं कि गर्म कर देंगे या नहीं। उस वाले रेस्टोरेंट में तो नहीं कहा उन्होंने, ये वाले रेस्टोरेंट वाले मान गए। और भाई इनके बाहर देखना टेस्ला का वो लग रहा है चार्जर। ओ भाई साहब देख रहे हो, टेस्ला ऐसे रिमोट एरियाज में भी है, बताओ इंडिया में कब आएगी। खैर हमने तो गाड़ी लगा दी है, अंदर देखते हैं कुछ खाने लायक होगा तो ठीक है, वरना फिर अपना ही माल मसाला निकाल लेंगे भाई। ओ भाई साहब बड़ा ही मेन्यू है इनके पास तो काफी।
Yeah.
They have chicken, they have uh, lamb.
तो यार यहाँ पे तो सब कुछ वही चिकन लैम्ब और अपना याक वगैरह यही सब मिलता है। एंड ये मेन्यू भी आप देखोगे तो वेज में सिर्फ वही है नूडल्स और फ्राइड राइस, तो वो तो खाने का मन नहीं है। सोहन को कह दिया दाल मखनी और चावल निकाल के ला रहा है, वही बनवा लेते हैं। लो जी तीन प्लेट आ गई है, सोहन मेरी एंड हमारे गाइड की। ओ शुक्र है भाई स्पून मिल गया, वरना गाड़ी से निकालना पड़ता। यहाँ पे क्या है ना, हर चीज़ चॉपस्टिक से खाई जाती है। देखो ये रही, चावल हो चॉपस्टिक से, नूडल्स हो चॉपस्टिक से, बट चावल हमसे तो नहीं खाए जाएंगे भाई चॉपस्टिक से। चलो पेट पूजा कर ली जाए भाई, दिखने में तो बढ़िया लग रहा है। ऑब्वियसली घर वाला टेस्ट तो नहीं है, बट इंडिया वाला टेस्ट जरूर है, मजेदार। So this is dal makhani.
Dal makhani, yeah.
या last time you ate rajma chawal.
Rajma chawal.
या पिछली बार हमने राजमा चावल खिलाए थे, इस बार दाल मखनी है।
That's very good.
ज़्यादा मुझे राजमा चावल ही अच्छे लगते हैं, पर दाल मखनी भी नो डाउट भाई अच्छी है। चलो जी चलो, पेट पूजा हो गई है, खींचते हैं। यहाँ से अराउंड 190 किलोमीटर रह गया है, तीन घंटे गूगल मैप दिखा रहा है, बट रोड आगे बहुत खता खराब है। एंड भाई अभी तक हम जितने भी दिन china में रहे हैं ना, आज जो है वो one of the worst roads या फिर सबसे खतरनाक रोड्स आप कह सकते हो मिलने वाली है हमें। तो आप कह सकते हो इतने गड्ढे मिलेंगे कि अपनी कमर की ना बैंड बजेगी। तो देखते हैं, अगर इतने भी ज़्यादा गड्ढे नहीं हुए तो मैं चला लूँगा, बट अगर भाई वो नेपाल वाली रोड थी ना जो, अगर वैसे ही हुई फिर नहीं चलाऊंगा भैया, फिर मैं जाऊँगा पीछे लेट और जो हमारे गाइड है वो ड्राइव कर लेंगे भाई, क्योंकि आगे की ट्रिप में ना मुझे अपनी कमर की बैंड नहीं बजवानी। वैसे ही अभी बहुत सारे देश और बहुत सारे किलोमीटर्स कवर करने हैं। और भाई ये देखो यहाँ पे जो ये स्ट्रीट लाइट है ना, लाल कलर के खंबे दिख रहे हैं भाई, सारे के सारे सोलर पैनल लगे हुए ऊपर, तो मतलब पूरे दिन भर चार्ज होते हैं मस्त एकदम, और फिर रात भर ये चलते हैं, तो बिजली का कोई पंगा ही नहीं भाई। जितने भी मतलब आप लेफ्ट में देख लो चाहे राइट में देख लो, जितनी भी स्ट्रीट लाइट है ना सबके ऊपर भाई इंडिविजुअल सोलर यूनिट लगी हुई है। तो आप सोच सकते हो भाई इंफ्रास्ट्रक्चर किस लेवल का कर रखा है कि बिजली की जरूरत ही नहीं भाई, सीधा सूरज से ही जो है वो अपना बिजली बनती रहेगी मस्त एकदम। भाई नो डाउट रोड तो थोड़ी सी ना खराब है, मतलब ऊबड़ खाबड़ ऐसे ऊपर नीचे सांप की तरह, बट जो रोड हमने भाई नेपाल में देखी है ना उसका तो भैया वहाँ पे तो कान पकड़ लिया था हमने। मैंने तो किसी देश में वैसी गंदी रोड नहीं देखी। मतलब यहाँ की रोड्स में गड्ढे भले ही हो, इंडिया में भी बहुत रोड ख़राब होती है, बट इतनी नहीं थी भैया जितनी नेपाल की थी। मतलब ये देख लो ये वाला जो पैच है ना, समझ लो इतना पैच पूरी नेपाल में ही था ऐसा ही, बट यहाँ पे तो ये कुछ कुछ ही मीटर में आता है थोड़ा सा, और उसके बाद जो है वो रोड सही हो जाती है। बस पता है प्रॉब्लम क्या है यहाँ पे, थोड़ा सा ना वो है ऊपर नीचे ऊपर नीचे, जैसे किस किसी जगह पे अपना लेह लद्दाख जाओगे ना वहाँ पर भी है इस टाइप की रोड्स, बट इसको इतनी ख़राब रोड्स नहीं बोलेंगे भाई जो नेपाल में थी मेन। भाई मेरे से ना मतलब कहीं मर्जी आप गाड़ी चला लो, रेगिस्तान में, पहाड़ पे, हाई अल्टीट्यूड पे, खाई के साइडों में, पतली रोडों पे मुझे इतना डर नहीं लगता, पता है एक चीज़ से डर लगता है बस मुझे, और भाई वो है ये ट्रक्स, क्योंकि भाई इनकी बनावट ऐसी होती है ना कि अगर इन्होंने ठोक दिया आपको तो इनका तो कुछ जाएगा नहीं और हमारा कुछ बचेगा नहीं, पूरी भाई गाड़ी पिचक जाती है, इतने खतरनाक होते हैं ये, पूरे मेटल से बने हुए ना, तो इनसे थोड़ा डर लगता है जब ये ओवरटेक करते हैं। जो ट्रक ड्राइवर अपनी लेन में भाई स्लो स्लो चलाते हैं ना, मेरे को उनसे कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट कुछ ट्रक ड्राइवर्स के भाई कीड़ा होता है कि सामने ट्रक है और उस ट्रक को खुद ही ओवरटेक करना है, मतलब ट्रक होते हुए ट्रक को ओवरटेक कर रहे हैं भाई, तो उसमें बजती है बैंड। क्योंकि अभी देखा था ना आपने शुरू शुरू में जब हम इस रोड पे चढ़े थे, कैसे वो ट्रक वाला सामने से ट्रक आ रहा था, फिर भी भाई ओवरटेक करके ले गया। अब सोचो उन दो ट्रक की टक्कर हो जाती, क्या भाई साहब ब्लास्ट वाली आवाज़ आती वहाँ पे और हालत ख़राब हो जाती। चलो दो ट्रक तो फिर भी ठीक है, अगर एक ट्रक और एक कोई नॉर्मल गाड़ी भिड़ जाए, ओए होए होए भाई गाड़ी के तो अंजर पंजर ही ना दिखे कहाँ गए। अब भले ही वो टाटा की गाड़ी हो, mahindra की गाड़ी हो, वोल्वो हो या फिर अपना बी एम डब्ल्यू मर्सिडीज़ हो, भाई ट्रक के आगे कोई बोल सकता है क्या ये ट्रक। <laughs> देखो भाई बस ये ख़राब रोड है, मतलब हल्के हल्के से गड्ढे आते हैं, फिर रोड सही आ जाती है, फिर गड्ढे आते हैं। तो पर इस रोड पे बस यही बस मेन दिक्कत है कि ट्रक्स की ना जो वॉल्यूम है वो बहुत ज़्यादा है, मतलब ट्रक ही ट्रक आए जा रहे आए जा रहे, जैसे ये गाड़ी ले जा रहे हैं ट्रक वाले भाई साहब, तो चलो ये तो गाड़ियाँ लोड होने की वजह से ना स्लो चलाते हैं, वरना कुछ ट्रक वाले जो खाली होते हैं ना भाई, जिनके अंदर कुछ नहीं होता, वो तो ऐसे चलाते हैं जैसे रॉकेट ले जा रहे हो बड़ा सा, ऐसे जूँ जूँ करते हुए। ये वाले जो गड्ढे हैं ना, इसमें इतना कमर पे इफेक्ट नहीं पड़ता। मेन जो वो गड्ढे थे ना भाई जिसमें टायर यूं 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 ऐसे ऐसे होता था, उसमें क्या बॉडी भी यूं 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 होती है, तो भाई लोअर डिस्क पे ना काफ़ी प्रेशर पड़ता है। प्रेशर तो ऐसे इनमें भी पड़ रहा है गड्ढों में, पर इतना नहीं पड़ रहा, काम चला जाएगा भाई। ये देखो भाई एक और ट्रक जा रहा गाड़ियाँ लेके ऐसे मस्त, तो ये तो स्लो स्लो स्पीड में चलते हैं, इनकी कोई टेंशन नहीं रहती भाई, इनको तो मैं ओवरटेक भी कर सकता हूँ, आगे से कोई नहीं आ रहा। चलो भाई लेट्स गो, दाब दे पंजा, जगह बनाओ भाई हमारे लिए, जगह बनाओ, जगह बनाओ, जगह बनाओ। ये चढ़ाई कर दी भाई scorpio-n। तो मैंने जो आपको कहा ना भाई, ये पूरे china की सबसे गंदी और ख़तरनाक रोड है, वो भाई china वाले लोगों के हिसाब से होएगी। एक बार वो नेपाल आके देखे तब उन्हें पता चलेगा कि ख़राब रोड क्या होती है। मतलब इंडिया में भी कई कई जगहों पे इससे बहुत ज़्यादा ख़राब रोड मैंने देखी है, तो ये तो कुछ भी नहीं है भाई। मैं तो यहाँ भी डर रहा था सुबह सुबह। बट बाहर के ये जो चट्टाने और पहाड़ है ना, देखो भाई रेड वाली मिट्टी से बने हुए हैं। और अब चढ़ाई चढ़नी शुरू कर दी है भाई हमने। आई गेस एक पास आएगा शायद से, जहाँ तक मुझे पता है, तो वो 5000 कुछ मीटर पे है, पता नहीं आज आना है कल आना है, अगर आएगा तो आपको दिखा दूंगा। बट चढ़ाई तो चढ़ना शुरू हो गई है भाई, तो होपफुली मुझे लग रहा है आएगा वो पास। तो भाई ये है china का थुमगू पास, ऊपर आप देख सकते हो 5170 मीटर्स की हाइट पे है। तो अभी भाई यहाँ से हम नीचे जाएंगे वापस 4000 मीटर की हाइट पे। बाहर निकलने की जरा भी हिम्मत नहीं है भाई, बहुत ज़्यादा ठंडी हवा चल रही है। तो जल्दी जल्दी बैठो भाई, थुमगा पास से हम भी थुमक थुमक के निकल लेते हैं। आ जाओ।
तो भाई देख लो कहाँ पर लेकर आ गए हम अपनी गाड़ी को। I hope आपको शॉर्ट्स में मज़ा आया होगा भाई साहब। ऐसे पूरा ना ग्लेशियर टाइप का बना हुआ था ये, और उस पर हमने गाड़ी चला दी। तो इस वाले रास्ते को आप कह सकते हो कि भाई पूरे china का सबसे खतरनाक रास्ता। बट मैंने लगा दी थी भाई अपनी गाड़ी फोर एच पे और साथ ही साथ स्नो मोड पे, तो कहीं पे भी स्किट नहीं हुई, ट्रैक्शन नहीं छोड़ा भाई, एकदम मस्त ऐसे ना चढ़ाई चढ़ दी भाई साहब। जैसे वो होते हैं ना रोड रोलर ऐसे चढ़ जाते हैं भाई, वैसे ही अपनी Scorpio-n भी क्रेजी वाली। तो चलो अभी तो लगे रहने देता हूँ रोड तक जाने के लिए, उसके बाद ना हटा दूंगा क्योंकि अभी स्नो है। ये देखो भाई, हाँ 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 हाँ, तो स्लो स्लो बस, ज़्यादा भगानी नहीं है, स्लो स्लो चलाओगे तो कहीं भी चल जाएगी भाई गाड़ी। ओए होए होए भाई नेक्स्ट लेवल एक्सपीरियंस आज करिए अपनी Scorpio-n के साथ ऑफ रोडिंग तगड़ी वाली, वो भी china में भाई। देख रहे हो मतलब क्या खतरनाक रोड्स है, रोड तो है ही नहीं है समझ लो, ऐसी चट्टान पे चढ़ा दी थी मैंने जहाँ पे कहीं कहीं पे तो भाई बर्फ भी है। ओए होए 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 मज़ा ही आ रहे हैं भाई आज तो नेक्स्ट लेवल वाले। ओए होए होए पूरे china की सबसे खतरनाक रोड भाई, देख रहे हो बर्फ ही बर्फ हर जगह। बट अपनी Scorpio-n यहाँ भी तहलका मचा रही है एकदम क्रेजी वाला। ओए होए लेट्स गो भाई, चलो वो आ गई है सामने रोड, वापस से चढ़ जाते हैं हाईवे पे और खींचते हैं भाई। How many kilometre left?
Uh, 100 something.
One hundred and
Yeah, 150 or something.
fifty. तो टोटल वन नाइन्टी एट कुछ था वहाँ से, हमने चालीस पैंतालीस किलोमीटर ही चले हैं भाई। अब रुकेंगे नहीं ज़्यादा, अब पैरन पैर खींच देंगे और पास से चलते हैं नीचे। अब चलो भाई सुल्तान मजे दिलवा दिए तूने तो आज, लेट्स गो। अब भाई चलो न्यूट्रल पे डाल के फोर बाई फोर इसका हटा देते हैं। ऐसे बटन दबाना होता है, ये टिम टिम करेगा और बंद हो जाएगा। और नॉर्मल स्नो मोड से लेफ्ट में एक बार घुमाऊंगा तो अपना टेरेन जो नॉर्मल मोड होता है वो। और हमेशा ध्यान रखना भाई, गाड़ी को पहले न्यूट्रल पे डालना, तभी फोर बाई फोर एंगेज करना या डिसएंगेज करना। कई लोग क्या करते हैं भाई, डी पे होती है गाड़ी ड्राइव मोड पे और कर देते हैं काम तमाम। इससे क्या आपका जो ये फोर बाई फोर का बॉक्स है ये फूक सकता है और ख़राब हो सकता है। ऐसा मुझे थार लेते वक्त mahindra के एग्जीक्यूटिव ने बताया था, उसमें तो मैनुअल वाला था ना, अब इलेक्ट्रॉनिक का मुझे नहीं पता भाई डी पे ही करना चाहिए नहीं, मैं फिर भी सेफ्टी के लिए पहले न्यूट्रल पे डालता हूँ गाड़ी को, फिर सारा कुछ सेट करता हूँ। अब हो गया है तो अब डी पे डाला और लेट्स गो भाई। सुल्तान कर दे चढ़ाई, ट्रक आ रहा है पीछे से, एक मिनट जाने देते पहले इसको। चलो जी ट्रक वाले भैया bye bye tata see you, मिलते हैं हम सीधा आपसे अगले शहर में। ओ भाई साहब देख रहे हो ट्रक एक तीन तीन बुलडोजर से ले जा रहा है ये, क्या बात है। दो है तीन है पक्का? मेरे को तीन दिखे थे, बताना भाई, दो थे तीन थे कमेंट्स में, ठीक है।
भाई देखना इस गाड़ी वाले को पता नहीं कौन से नशे करके हाई हुआ पड़ा है रोड के बीच में ही। <laughs> जरा जरा सी स्लो स्लो से मोड़ रहा है। अरे भैया बहुत जगह निकाल लो, बताओ। <laughs> एक बार और कर लेता रहा बस फिर तो भैया जय श्री राम। <laughs> चलो भैया अब हमें ओवरटेक करने दो, आप स्लो स्लो चलाओ, कोई दिक्कत नहीं है, आप पाँच दस की स्पीड में चलो, हमें क्या टेंशन है। भाई साहब राइट साइड में नज़ारे देखो, ये वाले जो पहाड़ की चोटी है छोटी छोटी, छोटी तो नहीं मतलब है तो काफ़ी बड़ी, बट वैसे देखो इनमें बर्फ़ जमी हुई है और क्या नज़ारा आ रहा है ना मस्त। जब मैं लद्दाख गया था ना भाई, वहाँ पे मैं ऐसे हैरान हो गया था देख के कि इतना सुंदर और इतना अनोखा लैंडस्केप, कहीं पे भी अचानक से बर्फ़ आ जाती है, कहीं पे भी अचानक से पेड़ आ जाते हैं, कहीं पे भी अचानक से रेगिस्तान वाले पहाड़। बट भाई ये जो china में तिब्बत वाला रीजन है ना, मतलब आओ एक बार ज़रूर आओ भाई, यहाँ पे अलग ही लेवल के आपको रास्ते दिखेंगे, चैलेंजेस भी बहुत है बट मज़ेदार है भाई, सड़कें अच्छी है ना तो ड्राइव करने में मज़ा आता है। और नज़ारे तो हो, हो आपने देखे ही है भाई लास्ट के आठ नौ vlogs जो भी है china के, क्या मस्त एकदम नज़ारे दिखते हैं। तो भाई आज की जो अपनी डेस्टिनेशन है ना, तोतो हाउ करके जो टाउन है, वो अराउंड 96 किलोमीटर रहता है। आई गेस डेढ़ से दो घंटे और लगेंगे। अभी टाइम देख लो भाई, छः बज के ग्यारह मिनट तो हो ही चुके हैं, मेरे हिसाब से आठ बजे ही जाने हैं। और अभी एक टाउन आने वाला है आगे तीस चालीस किलोमीटर बाद, तो वहाँ से डीजल भी डलवाना है। ये देखो भाई टैंक की पूरी खाली है, बट इतने में मतलब साठ सत्तर किलोमीटर चल जाएगी मेरे हिसाब से तो। हालांकि रेंज बहुत कम निकाल रही है अपनी गाड़ी यहाँ पे, एक बार दिखाऊँ आपको, रुको। एवरेज है एट पॉइंट नाइन की और रेंज दिखा रही है थर्टी फोर की, बट जो इसमें दिखाती है भाई उससे पच्चीस तीस किलोमीटर ऊपर चली जाती है गाड़ी। तो थर्टी फोर अगर इसमें दिखा रहा है, अगर मैं भगाऊंगा नहीं, अस्सी नब्बे की एवरेज स्पीड रखूँगा तो चल जाएगी भाई पचपन साठ किलोमीटर, और तब तक वो शहर आ ही जाएगा, फिर अपन डीजल भरवा लेंगे। Is it allowed to fill diesel in our jerry can?
No, because uh, uh, your your car is a diesel, yeah.
No? हाँ yes yes, jerry can twenty litres can
Jerry can means total liter yeah, uh, it's okay.
we can?
Yeah, you can uh, tell him how much you want to charge, like a hundred, two hundred. They will they will find out.
हाँ
Or five liter, ten liters, okay.
ये क्या बात हुई?
नहीं समझे नहीं जी। नहीं भाई, हम यहाँ पे तिब्बत में जब तक है ना जेरी कैन में फ्यूल डलवा नहीं सकते। अगर हमें डलवाना है तो एक स्पेशल एप्लीकेशन लिखनी पड़ेगी पुलिस स्टेशन में, और अगर वो अप्रूवल देते हैं तभी हम जो है वो अलग से बीस लीटर कैरी कर सकते हैं। क्योंकि मुझे पता है भाई इस वीडियो के बाद काफ़ी लोग ना कमेंट्स करते हैं कि अनमोल भाई जेरी कैन लेकर ही क्यों आए हो, उसमें डलवा के रखो ना बीस लीटर जब ख़त्म हो जाता है। तो मुझे ये चीज़ पता थी भाई अलाउड नहीं है, क्योंकि जो हमारे गाइड है ना दूसरे वाले एडवर्ड जो अभी मिलेंगे दो दिन बाद, उन्होंने व्हाट्सएप पे पहले ही बता दिया था हमें कि जेरी कैन में अलाउड नहीं है तिब्बत में फ्यूल भरवाना। और कुछ कुछ स्टेशन में तो भाई आ, वैसे भी डीजल नहीं देते, आपके गाइड आपके साथ है तभी आपको डीजल मिलेगा भैया, वैसे नहीं देंगे आपको एज ए टूरिस्ट। और दूसरी चीज़ उन्होंने तो ये भी कहा था कि जब हम नेपाल china बॉर्डर क्रॉस करेंगे ना तो जेरी कैन ले जाना भी अलाउड नहीं है। बट वहाँ पे फिर ऊपर ही दिख रहा था भाई अलग से जेरी कैन, उन्होंने तो कुछ कहा ही नहीं, हमें ले जाने दिया आराम से, बट फ्यूल नहीं डलवा के रख सकते उसमें, ये थोड़े से ना लिमिटेशन है भाई यहाँ।
भाई लोग बाहर टेम्परेचर हो चुका है माइनस नौ, इसमें तो माइनस सात दिखा रहा है, बट दो का फ़र्क रहता है। अगर मैं ऐप पे चेक करूँगा तो माइनस नौ आएगा। ये आपको नज़ारा देख के कहीं से लग रहा है कि माइनस नौ डिग्री टेम्परेचर होगा बाहर, बट भाई ठंडी हो रही है। और गाड़ी की रेंज बची है सिर्फ आठ किलोमीटर, प्लस में बीस पच्चीस किलोमीटर और ऐड कर लो जो जीरो होने के बाद चलती है, तो मैक्स टू मैक्स भाई अपनी गाड़ी अब तीस किलोमीटर ही चल सकती है। और फ्यूल स्टेशन भी तीस से चालीस किलोमीटर के बीच में ही है, मतलब समझ रहे हो भाई, कट टू कट। ये देखो वेदर ऐप देख लो भाई, माइनस नौ का आता ना मैंने, और इसमें दिखा रहा है माइनस सात, तो दो डिग्री का हमेशा फ़र्क दिखाते हैं हमारी गाड़ी। बट भाई बहुत ठंड होएगी, मैं इमेजिन ही कर पा रहा हूँ अंदर बैठ के कि कितना चिल्ली हो रही होगी बाहर। हे भगवान जी फ्यूल स्टेशन आ जाए जल्दी जल्दी, गाड़ी बंद हो गई तो ठंड में यहीं पे बैठे रहना पड़ेगा। खैर यहाँ इस रोड पे ट्रक बहुत चल रहे हैं, होपफुली कोई ट्रक वाले भैया हमारी मदद कर दे डीजल देने में, जैसे ईरान में लोगों ने मदद करी थी हमारी। सिचुएशन लेकिन भाई पूरी उल्टी है, वहाँ पे 45 डिग्री सेल्सियस था, इतनी आग तप रही थी, और यहाँ माइनस नौ या माइनस दस हो जाएगा जब तक ज़रूरत पड़ेगी हमें डीजल की। तो सोचो कहाँ पैंतालीस डिग्री में मांगना और कहाँ माइनस दस में बाहर खड़े होकर डीजल मांगना। ओ भाई साहब देखना पूरा का पूरा ट्रक पलटा पड़ा भाई साहब, डबल वाला है वो भी, देख रहे हो। ऐसे ही नहीं कहते इसको खतरनाक रोड भाई china की। यहाँ पे एक्सीडेंट्स एक्चुअल में भाई काफ़ी होते हैं क्योंकि रोड कंडीशंस ख़राब है ना यहाँ की। लो भाई किसी भी सेकंड में ये वन से रेंज जो है वो जीरो हो सकती है। अरे यार हाँ, ध्यान नहीं दिया दोपहर में ना, अरे लो हो गई भाई जीरो। चलो भाई अब तो गाड़ी चल रही है शिव जी जी और राम जी के भरोसे, अब जितने किलोमीटर चल जाएगी चल जाएगी, उसके बाद भाई साइड लगा के खड़ा होना पड़ेगा यहीं पे। क्या यार गलत फंस गए, दोपहर को ध्यान देना चाहिए था डीजल का। सुबह सुबह ना क्योंकि टैंक ऑलमोस्ट फुल था तो मेरे ध्यान में ये नहीं रहा कि चार सौ किलोमीटर चलानी है आज, ऊपर से रास्ते ऐसे है तो रेंज देगी नहीं। मेरे को लगा पूरा टैंक है खिंच जाएगी, दोपहर में भी ध्यान नहीं दिया। अब ध्यान जब दिया जब से भाई फ्यूल स्टेशन ही नहीं आके दे रहा। पिछले मेरे ख्याल सौ एक सौ बीस किलोमीटर तो हो ही गया, फ्यूल स्टेशन आया ही नहीं तब से कोई भी। और सामने भी देखना पूरा वीराना है भाई, दूर दूर तक लग रहा है आपको कुछ है यहाँ पे। ट्रक वाले ही अब तो मदद कर सकते हैं, कोई गाड़ी वाले। जुगाड़ तो अपने पास पूरा है भाई, देखो डीजल निकालने का वो पंप वम्प हम सब लेकर आए हैं, जेरी कैन भी है, बट हिम्मत ये नहीं है कि गाड़ी बंद करके बाहर उतरने की, क्योंकि इतने माइनस टेम्परेचर में दस मिनट भी बाहर खड़े हो गए तो हालत ख़राब हो जाएगी। ऊपर से हवा भी चल रही है बाहर, वो अलग टेंशन। तो ये कुछ तो आया है यहाँ पे, किसी से हेल्प मांग रहे हैं अब, क्योंकि अगला स्टेशन है सत्तर किलोमीटर दूर, अभी हमने चेक करा। Let's see, hope for the best. मेरा तो भाई गाड़ी बंद करने का भी मन नहीं कर रहा, पता चले बंद करूँ और स्टार्ट ही ना हो फिर, क्योंकि बिल्कुल ही जीरो है भाई। गलत फंस गया यार, ऊपर से अंधेरा होने वाला है, सात बज गए हैं, सुसु भी आ रहा बड़ी तेज। एक्चुअल में भाई ये जो ट्रक ड्राइवर है इन्होंने तो डीजल दिया नहीं, क्योंकि यहाँ पे ना अलाउड ही नहीं है ऐसे टैंक में ऐसे अपना निकाल के देना या जेरी कैन में देना। तो अभी इन्होंने ही बताया ट्रक ड्राइवर ने कि यहाँ से दस किलोमीटर आगे एक फ्यूल स्टेशन है, होपफुली दस या दस से कम ही हो, क्योंकि उससे ज़्यादा मुझे उम्मीद नहीं है गाड़ी चलेगी भाई। बस अब रिस्क लेके चल रहे हैं। और एक प्रॉब्लम हो रहा है, हम लोग जो है वो ओवरटेक नहीं कर पाएंगे किसी भी गाड़ी को, क्योंकि भाई ओवरटेक करते करते अगर गाड़ी रुक गई ना तो थोड़ा रिस्की मैटर हो जाएगा। तो इट्स बेटर कि अपनी लेन में ही चले अस्सी नब्बे की स्पीड में, ताकि एवरेज भी अच्छी मिले और दस किलोमीटर किसी तरह से भाई बस निकाल दे अपनी गाड़ी। भाई दूर देखो आपको रोशनी दिख रही है, कुछ तो आया है, छोटा सा गांव या पेट्रोल स्टेशन भी दिख रहा है मुझे, शुक्र है भाई। रेंज जीरो होने के बाद भी ना भाई सोलह किलोमीटर चल चुकी है अपनी गाड़ी। ओहो, पता नहीं कितना ही चलेगी, वहाँ तक पहुँचते हैं बस किसी तरह अब तो बस। लो जी लो, पहुँच गए फाइनली। दे दो भाई डीजल दे दो, माइनस ट्वेंटी वाला दे दो बस हमें जल्दी जल्दी। तो भाई ये छोटा सा ग्रोसरी स्टोर बना हुआ है यहाँ पे, इनसे पूछ के आ रहे हैं गाइड हमारे। माइनस ट्वेंटी ना भी हुआ भाई नॉर्मली दे दो, अब तो चलानी तो है ही वहाँ तक, क्या करें, कोई सोल्यूशन ही नहीं। दिस वन ओके, चलो भाई चलो, शुक्र है मिल गया जी, मिल गया, हाँ, बच गई गाड़ी साडी। Let's go, minus twenty degree, let's go bros, yes finally बचा लिया Scorpio-n ने टाइम पे। ठंड भाई बहुत ज़्यादा कड़ाके की पड़ रही है। Let's go.
They have uh, only 35 diesel.
Thirty five diesel, what that?
Yeah. Uh, it's a little bit uh, stronger than minus 20.
Oh okay, so how much, it's expensive?
Uh, 9.3.
Okay, it's minus thirty five.
Yeah.
Oh या नो प्रॉब्लम, कर दो भाई फुल। माइनस थर्टी फाइव मिल रहा है यहाँ पे, थोड़ा सा महंगा है। वो था भाई नाइन पॉइंट ज़ीरो वन, ये है नाइन पॉइंट थ्री। तो क्या है यार, कितना ही फ़र्क है।
Uh, you, you, you want to add a fuller?
फुल फुल यस फुल कर दो भाई, अब नहीं हम रिस्क ले सकते, चला दो अब।
本 机已归零，开始加付 三 十五 号柴油。
देख रहे हो मशीन भी बोलती है यहाँ की, क्या बात है। Let's go, diesel right, या okay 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 no problem.
Uh, yeah, diesel, yeah, minus 35.
यहाँ पे भाई पहली बार माइनस थर्टी फाइव वाला डीजल मिल रहा है, क्योंकि इस एरिया में भाई टेम्परेचर रात को माइनस पंद्रह से भी ऊपर जाएगा, मतलब हो सकता है माइनस अठारह माइनस बीस भी चला जाए। तो कोई गल नहीं भाई, अब तो चलन दो बस अब धमाके से। मेरे हिसाब से तो भाई फिफ्टी सिक्स या फिफ्टी सेवन लीटर आएगा, जहाँ तक टंकी मुझे खाली दिख रही थी ना। बाकी लेट्स सी भाई, चलन दो चलन दो, अभी तो चालीस हो गया है। हो हो हो, लो जी लो, fifty three point one litre.
加油完成，油量五 十三点一 二升，加油 金额 四百 九十四点。
Let's go, okay done. दो भाई फोर नाइन्टी फोर, पाँच सौ, पाँच सौ दे दो, पाँच सौ। या लेट अंदर बैठ रहा हूँ भाई, मेरे से ना खड़ा हुआ जा रहा, बाहर बहुत ज़्यादा ठंडा है। देख रहे हो भाई पूरी रोड पे ट्रक ही ट्रक, हर जगह ट्रक ही ट्रक, कोई सामान ले जा रहा है, कोई गाड़ियाँ ले जा रहा है, ट्रकों से ही भरा पड़ा है पूरा रोड। अब वैसी रात हो गई है और थोड़ा सा हेडलाइट पड़ेगी सामने से, रिस्की मैटर है, कोई नहीं, एक घंटा ही लगेगा अब शायद से मैक्स पर। डीजल डल गया ना तो धीरे धीरे भी चलाएंगे, कोई परेशानी नहीं भाई, रिस्क नहीं है।
भाई अपनी Scorpio-n की हेडलाइट इतनी बेकार है ना, आईफोन में तो खैर समझ नहीं आएगी क्योंकि ये अपने आप ही लाइटनिंग को बढ़ा देता है, बट भाई लो बीम में इसकी Scorpio-n Z8L की हेडलाइट बकवास, बिल्कुल बकवास। दस में से एक नंबर दूंगा, मतलब भाई कुछ दिखता ही नहीं है। आईफोन में पता देख रहा हूँ, आईफोन में ज़्यादा अच्छा दिख रहा है, उसका कैमरा पता नहीं कैसे रोशनी कर रहा है, आंखों से कुछ नहीं दिख रहा। अब ये देखो भाई, ये हाई बीम है, खैर हाई बीम करनी नहीं चाहिए, अभी सामने से गाड़ी आ रही है, जाने देते हैं, फिर आपको असली दिखाऊंगा भाई। मतलब इतनी बेकार हेडलाइट भाई, अच्छा हुआ मैंने जो ऑक्सिलरी थी ना लगवा ली वो, वरना तो परेशान हो जाता है। ये देखो भाई, ये है हाई बीम, ये लो बीम, ये हाई बीम, ये लो बीम, ये हाई बीम, क्या फ़र्क है भाई, मेरे को तो दिखने में ही नहीं पता चल रहा कुछ भी फ़ायदा। अब देखना भाई जादू, मैं अपनी ऑक्सिलरी ऑन करूंगा, ए ये देखो भाई लो बीम में है ये ऑक्सिलरी, अब हाई बीम करूं, ये देखो भाई अब करती है ना पूरी रोशनी, है जो जूम की फाइव एल ई डी वाली है भाई, सही बता रहा हूँ वर्थ it रहा लगवाना, वरना इस रास्ते में ना बंदा अंधा ही है समझ लो, लाइट तो है नहीं कहीं भी, दूर दूर तक वीरान, सामने से ट्रक हाई बीम मारते इतनी तेज, तो ऑक्सिलरी ऑन करनी पड़ती है, फिर वो लो बीम करते हैं। अभी मैं हटा ही देता हूँ भाई, कोई आ नहीं रहा सामने से, फालतू में क्यों किसी को परेशान करना, ऑक्सिलरी तो ऑन करनी है भाई लो बीम में। हाँ चलो पहुँचने वाले हैं थोड़ी देर और, गड्ढे वही हल्के फुल्के ही है, ज़्यादा कुछ मेजर नहीं है, रोड खत्म। यार ये चेक पोस्ट तो है बट यहाँ पे कोई भी चेकिंग नहीं हो रही, तो सीधा सीधा हमें निकल जाना है। पता ही नहीं चल रहा अभी तो फिलहाल कितने किलोमीटर है, कोई साइन बोर्ड नहीं है, कोई लाइट्स नहीं है, अंधेरे में ही चले जा रहे हैं बस ऐसे ही। भाई यहाँ पे भी माइनस आठ डिग्री टेम्परेचर है, बट बाहर ना इतनी ठंड नहीं लग रही क्योंकि हवा नहीं चल रही है, तो सारा खेलना यहाँ हवा का ही होता है। तो थोड़ी देर उतर के है भाई, अंगड़ाई वंगड़ाई ले रहा हूँ पिछले काफ़ी देर से, क्योंकि लगातार ड्राइव करी है ना इसलिए।
头头河。
तो तो का <laughs> तो भाई कुछ गलत फहमी हो गई थी, जो तोतो का सिटी है ना वो अभी भी 95 किलोमीटर बची है, डेढ़ घंटा दिखा रहा है, तो हिम्मत नहीं हो रही अब चलाने की। Which city is this?
Uh, Yang Yangtze, yeah, Yangtze town.
Yangtse. तो यांगचे टाउन में है भाई, यहीं होटल देख लेते हैं क्योंकि आठ बज चुके हैं रात के भाई, रिस्क भी रिस्क भी है थोड़ा सा, वैसे इतना रिस्क नहीं है टू बी ऑनेस्ट, बट हिम्मत नहीं हो रही चलाने की, छोड़ो अभी यहीं रुकते हैं, कल जाएंगे आगे। Which city tomorrow?
Uh, 头头河，uh, Kalmo.
No no no, after तोतो कल वो भाई एक तो नाम ऐसे है ना, तू तू खा कलमो आम दो आम दो दो आम दो, ऐसे ऐसे नाम है। चलो कोई नहीं, अब रुक जाते भाई जो है। भाई ये होटल है काफी रंगीन सा, ये देखो बाथरूम भी साफ सुथरा है यहाँ पे, डबल बेड है, हीटर वीटर लगी है मस्त एकदम। 200 येन युआन में मिला है, यानी कि इंडिया के 2400 रुपीज। इलेक्ट्रिक ब्लैंकेट लगे हुए दोनों में, तो ठीक ही है। यार वैसे देखा जाए आज कुछ डिस्टेंस कवर किया ही नहीं, टोटली 400 किलोमीटर था जिसमें से 90 बचा हुआ है, यानी 310 चलाई है खाली। इतनी खराब रोड थी ना इसलिए स्पीड मेंटेन नहीं हो रही थी। जो वो आम दो करके शहर आया था वहां तक तो रोड सही थे, उसके बाद से थे खराब। अब कल भी भाई ऐसी रोड मिलेंगे आधे और आधे ठीक है। फिर परसों से भाई आपको क्या मैं चुम्मेश्वरी हाईवे दिखाऊंगा मेनलैंड china के, 500 की स्पीड से भागेगी गाड़ी वहां पे। नहीं मजाक कर रहा हूँ भाई, 120-30 ही चलाएंगे, बट अच्छे हाईवे होंगे। एक दिन में 600-700 किलोमीटर कवर करना कोई बड़ी बात नहीं है वहाँ पे। लेकिन यहाँ बैंड बज गई आज कमर की भी और डिस्टेंस भी नहीं हुआ। चलो बाकी कोई नहीं, कुछ खाने का जुगाड़ देखते भाई अपनी पिटारे में से, क्योंकि यहाँ तो अब मिलने से रहा है ना। बाकी मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट व्लॉग में, till then good bye and as always, तीखे रास्तों पे नहीं पड़ना फीका। चलो जी बाय।